आज हम एक रिवी करेंगे पावर बन अल्टिमेट कास्ट्रोल पाव इंजिनोएट 10W 10W 40 का यह मैंने चौनचा पर्सेश किया है अगर आप भी इसे पर्सेश करना चाहते है तो हमारे विच्छे में वीडियो के डिस्क्रिट सेमने दूई वीलिंक से बाय गड़ा चकते हैं मैंने इचे चाड़ पांचा रूपे में घ्रीदा है यह ऐक सिंथैटिक और फुली सिंथ्थेटिक ओईल है क्योंकि बाइक के लिए बनाया गया है ये 5-1-1 फर्मॉला के साथ बना हुए ये सिंथ्थेटिक ऑईल है नाकि मेंदल पर कर स्ट्रोल का है बीएस फॉर रेडी ओएल है यह कि बीएस फॉर रेडी वन लेटर की पैकिंग आते हैं इसके साथ इसमें आपको 16 रुपी का कूपन मिलता है क्योंकि आप अपने बैंक में ट्रांसपर्स कर सकते हैं इसके वीडियो हम अलेक्सी वीडियो बनाएंगे कैसे हम यह कूपन को ले सकते हैं यह पावर वन अल्टिमेट फुली सिंथेटिक टेक्नोलोजी इंजिन वाइल फॉर बाइ एक्स एक्स रिलेशन स्मूथ राइडिंग और इसमें इंजिन को कूल रखता है इसके साथ यह बहुत यह अच्छी परफॉर्मेंस दाता है बैक इससे और यह आपको सुटेबल फॉर्ट वीलर स्वेर ऐसा है यह ऐसा को एड़स ड़्ली फोटी अलाकि यह हम सुपर बैक् लेकिन हम इसे रेगुलर बैक्स में भी डाल सकते जिसके आपकी बैक की प्रफॉर्मेंस बढ़ देगी उसके साथ आपकी बैक की इंजिन डाइफ बनी रहेगी और इस इंजिन ओयल को हम डालेंगे इस प्लेंडर में इस प्लेंडर प्लस हीरो का चुकि आपको नेक्ट वी सिन्तेटिक ओईल वेल्यवार मनी रहता है नहीं रहता है याल हमां इसे ही बैकि मीन्डर गाता है वो सुल ओल होते है इसको रीफाइन करकर पेकिंग हो गया आता है और यह सिंथेटिक ओइल आता हुआ यह आपको meint made बनाय उसमें क्लेनिंग एडिएंट्स और एडिटिव डाले जाते हैं जिससे के इंजिन रहा है और इसे इंजिन रहता है कि इजो कि हमारे कंपनिस में सर्विस होती है इसमें वो मिन ओडालते है अ याती है इसलिए वह इतनी हीट ने होती है लेकिन यह हीट रासिस्टेंट होता है इसलिए यह सुट्पर बैक्स में मस है यह आपको अमेज़ान पर हाज आने से मिल जाएगा यह पाइव इन वन हीनिक फर्म लास आता था इसमें आपको इसमें देख हो यहां पहलेका हुए एक्सिलेंट एक्सिलेशन एक्सिलेंट प्रोटेक्शन स्मूथ राइडिंग कि इंजिन और कूल एंड्यूरिंग परपॉर्मेंस और आपको इसका पता लगाना है कि यह औरिजनल है कि नहीं इसके कैप के निचे बाद में हम इस टाइम बताएंगे खुलने के टाइम उपन बॉक्सिं करेंगे तब इसके मतलब वाल चांज करेंगे तो हम बताएंगे इसके इंदर कूपन मिलता है और इसके ओरिजिनल को कैसे पैसा आना है यह हमारे को 45 रुपे मिला है और हम इसको ट्राय करके देगेंगे बाइक में यह वैली फोन मनी रहता है यह नहीं रहता है कि जैन्दा तो लोग कमीत ही रहता है कि हम के सिंथेटिक डालेंगे तो क्या इंजिन फ्लस करवाना होगा कि ने करवाना मैं आपको सबसे बढ़िया सेजिशन देता हूं कि आपका इंजिन ओले पहले का उसको थोड़ा वाइक को वाम अप कर लेजिए वाम करेंगे तो आपका वाइल होगा वह तुड़ा पतला हो सिंथेटिक वाइल दाल देना है वह ऑदी अच्छा परफंक बनेंगे और हमारी वीडियो मैं बता जाएगा पूरा आपको कैसे पूरा प्रोसेस सफ़ेखले ये विडियो में बता जाएगा और कई लोगों के मित रहते है कि कि मिन्ट अउल जंद जल्द चाहिंज होता है और यह जो सिंत्याटिक फॉल लांग टुरेशन के बाद चैन्ज होता है लेकिन synthetic oil मेड़ी टीफ रखते और cleaning agent चैसे के इंजिन clean रहता है और इससे ए के शार जाट तक गंटे तक चलता है नहीं जाए मिनरोल इससोगंटे क्लियो मेटर तक चलता है उसी के साथ ये साथ ये शार से ये 200 किलो मेटर आसान नहीं चला सकते है और इसके सा आपको पहले आपने नहीं बाइक करें दिये तो आप 2-3 चार सर्वीस आपको कमपनी से करवाने जिशा कि वह रेंटर होना है वह इंजिन के वाजाता है उसके बाद आपको नहीं बाइक खरता तो नॉर्मली ठोड़ी बाइक हीट होती है यह नॉर्मल है तो आप दू तीन सर्वीस कंपनी से लेजिए उसकी बाद ये आपको ये चलते हैं अगर आपका सुपर बैक है तो आप आसने चाहिए जाल सकते हैं कैस्ट्र पावलन अल्टिमेट इसके हैं से पैकिंग आती है डूप्लिकेट से बसना चाहिए हमेशा 10WT अला कि इस अला कि इस प्लेंगे नेक्स वीडियो में आपको पूरा प्रोसेस बिताएंगे कैसे इस प्लेंड है और इसके वैली फॉर मनी रहता है इससे कोई फ्रक पड़ता है ने पर आप अगली वीडियो में देखेंगे थैंक्स पर वासिंग